हेलो अबड़ी वोग्यों आ डोइंग वैल इसमी हंसराज यह और आज वीडियो बनने जा रहे हैं चिप्र निवर टू की बैसिकली हमने जब 20 डेज का प्रेंग किया था उसमें हमने सारे के साल चिप्टर्स को गवर कर लिया लेकिन अनफोर्चुनिटली स्टाटी के फोर्ड एस हमने ट्राय किया ओनलाइन जाएं जिसकी वजह से जो हम ओनलाइन लेक्टर्स पर वहां पर नेटवर्क एक्शूज और बहुत सी दीगर मसलाथ के वजह से हम रिकोर्डिंग्स अच्छे से नहीं कर पाये थें इसलिए according to my point जिसतरा तो मैंने कहा था मैं ट्राय करूंगा तो ट्रायं किला और मैं जा रहा हूं चेप्टर नुबर टू को पहले कवर करने की और उसके पाद अगर ट्रायम मिलता है तो मैं चेप्टर नुबर बन को भी कवर कर रहा दूंगा Basically chapter number 2 में आपके पास है क्या तो it is all about vectors and last में आपके पास topic आजाता है torque and equity billion का तो देखें vectors को समझेंगे तो इससे related आपके पास concepts आते हैं chapter 3, 4 और आगे के chapter 5 और 6 वगेरा में तो मतलब आपके पास जो vector है इसको समझना लाजमी है हाला कि देखा जाए इसकी जो आपके पास specification है वो है marks specification इसमेंसे आपके पास total 7 marks आने है, 1 CRQ है 2 marks का और आपके पास 5 executives है पूरा को पूरा conceptual है और इसमें आपके पास 2 तीर ऐसे dropping है जो के आगे वाले chapter में आपको काम दे रहे है fine? So, इसे हम start करते हैं यह दो भी तक last time वाला ही लिखावा है इसे अगर हम start करते हैं तो इसका पहरा पहरा SLO आ जाता है SL No.2.1 आपका second chapter है जो के के रहा है SL No.2.1 में Cartesian coordinate system को समझाओ 2.1.1 में के रहा है, let me read the statement के describe the Cartesian coordinate system in two and three dimensional systems अब Cartesian coordinate system क्या होता है और 2D और 3D में हम discuss करने वाले है देखा थे पहले की जो classes में दी थी जिसमें मैं tuition की तरह चलवा था रिकोर्डिक के साथ साथ में सामने बेटे वे physically students को भी manage कर रहा था उसमें मेरी energy low side चारी थी अब सर्व में मुबायल की camera के तरफ यहने के online पार students की तरफ देखिंगा रहा था और उनकी तरफ आया content पेरा कम चाला था there was certain issues like वो मस्नियां करते थे मैं रूच आता था उनसे पूछ रहा होता था यह वो कुछ लिख रहे होते तो भी मैं break ले रहा होता था जिसकी विज़ा से videos थारा लंबी चली जाती थी हम ट्राय का वेदे pause भी करें लेकिन यह जो मैं video बना रहा हूँ solely for online students बना रहा हूँ तो यहां पर जो कुछ होगा वो पूरा पूरा specific होगा okay ट्राय करूँगा सारे-सारे SLOs कबरों साथ ही साथ यह ट्राय होगा मेरे लिए कुछ होगी कि मैं यहां पर वो सारे-सारे points बता दूँ जो कि हमार पास necessary है MCQs में आ सकते हैं और कुछ ऐसे points जो कि मैंने physically classes नहीं बताया तो भी यहां पर मैं बताने वाला हूँ दूर्बली हमने mathematics में सीखा हुआ है कि आपके पास X access होता है और दूसरा Y access होता है और इस side आपके पास right की side में X किया होता है positive होता है negative और left side में आपका X negative होता है यह दिके आपका left side जो कोगा उसमें X positive और आपके right side में X negative है लेकिन मैं इस तरह से देखों जिस तरह से sorry मैं रुटा के दिया मेरे left side में यहां पे X negative हो और right side में X positive है लेकिन आप जिसे camera में आपके असाब से right कौन सा है positive और negative कौन सा है और left वाला सही है तो आपके पास X access होगा और दूसरा minus का X होगा उसी तरह upward direction में Y positive का और downward direction में आपका negative का होग तब clear? तो यह होता है आपका 2D cardition system जिसमें आपके पास यह central part जहांब है X and Y access जो आप है वो आपस में एक दूसरे को intersect कर रहे हैं यह minus X और minus X यह X और minus Y तो यहां पे आपके पास चार plane alignment है पेड़ा यह plane alignment है जिसमें आपके पास X होगा positive का और Y होगा positive का fine? अगर मैं score अच्छे तरहीं प्लस दढ़ागे लेकिन तो अच्छा रहेगा प्लस का X होगा यहां यह X भी positive है और Y भी क्या होगा positive होगा fine? यहां पे देखिएं तो X आपका क्या है? minus का और Y आपका positive होता है फार पे देखिए X आपका negative and Y भी आपका क्या है? negative है fourth में देख्छे तो आपका X positive है लेकिन Y negative है तो यह आपके पास ही coordinates of 4 planes x-y plane में अगर आप देखेंगे तो दोनों coordinates आपके पास क्या होगे? पोजिटिव होगे और अगर आप देखें माइनस x एंड य प्लेन में तो आपके पास x क्या होगा? माइनस का और y क्या होगा? पोजिटिव का है तो देखें, यहां पे मैंने 4 order pairs बनाएं order pair क्या होता है आपके पास? order pair आपके पास को जिस तरह आप bracket में लिखते हैं जिसमें हम coordinates को लिखते हैं अब coordinates क्या हैं तो आपके पास x की value जैसे कि मैं एक point ले रहता हूँ अब इस point पे यहां से x की value होगी वह वह आपके x का coordinate होगा और इसी point पे perpendicular लगा के यहां पे देखें के y का point होगा वह आपके क्या होगा y coordinate होगा तो आप order pair को कुछ इस तरह से बना लें जिसमें पहरे x को लिखते हैं बात में comma लगा के y को लिखते हैं this is a form of order pair और इन दोनों को मिला के प्या किते हैं coordinates fine यह आपके पास होगे 2D के हिसाब से 2D Guardation System अगर हम देखें इसी के लिहाज से आपके पास 3D में तो 3D में में सेम बनेगा y plane x plane तो यह 2D का तो सेम हम यहां तर copy कर सकते हैं 3D में अब यहां पे आपके पास एक third axis आज जाएगा that is called z axis जो के perpendicular होगा x and y दोनो coordinates x की कुछ इस तरह से होगा जिसमें अंदर की side जो होगा minus का z axis जो बायर की side आ रहा होगा वो positive का z axis होगा अब इसको कि मैं समझाने ही कुछ करना हो तो यह आपका होगा x axis इसके perpendicular upward direction में जो जाएगा वोगा आपका y axis fine और इन दोनों के perpendicular में देखूं तो क्या होगा यह तो कोई line अंदर जा लिए होगी यह तो कोई बाहर जा लिए होगी तो थायर जो axis बनेगा होगा क्या बनेगा कुछ किस तरह से बनेगा जो कि आउट पार्ट इन इन वाइड डिरेक्शन में होगा तो x axis, y axis and z axis आपका कुछ अंदर और बाहर की साइड में होता है fine so this is your 3D cardation system और इसके अगर मैं order pair इसकी बात करूँ 3D में तो पेरे x लिखते हैं बाद में y लिखते हैं बाद में z लिखते हैं fine 3D order pair आपकी पास इसी कहा गया है पर इसको solve नहीं किया हुआ तो उसके लिए से मैं नहीं कहता कि कहीं पे भी नहीं आया हुआ लेकिन जहां जहां पर मैंने दिखा आपके मुझे नहीं नहीं आया है तक ही तक ही तो इसका idea आपको होना चाहिए 3D में आपके पास कैसे बनता है Cartesian coordinate system और 2D में कैसे बनता है 2D के बारे में बहुत अच्छे से पता होना चाहिए विकास यह आपके पास बहुत जगाओं पे यूज होने बाला है इस चिप्र में दूसरी चीज हम एंगल भी बनाते हैं मेक्रमेडिक्स नहीं आप ऐसी आपके पास दो लायंES के दर्मयाने इंगल क्या है इसा तरह यहांपी आपके पास आ जाता है दो वेक्τοर् 한की एंगल क्या बन रहा है तो एंगल को हम हमेशा बनाते हैं वेसे अगर इस लाइन की इससा से बनाएं इंगल को हमेशा बनाते हैं positive x axis की line से और उसको बनाके nt की लोग 20 देखे चाहते हैं सहीं तो के बास first x and y plane में कितना ओपर 90 का angle बनेगा second वाले में 90 and third वाले में 90 and fourth वाले में 90 बनेगा देखस यह क्या है आपस हम perpendicular x and y plane सा perpendicular या x and y x सा perpendicular to each other fine so this was all about 2.1.1 जिसमें हमने डिसकस किया partition coordinate system को 2 and 3 dimensional systems में okay अब नेस एसल आपके बास जो आ रहा है आपके वीडियो आपके बास एक-दो बोल जिसमें हम पूरा आपके चेप्टर ही गबर कर दू मतलब ज्यादा से आप तीन ये 4-5 वीडियो की तरह चामदा तो हम continue रहेंगे अब हमने चेक कर दिया आपके पास starting coordinate system क्या होता है या आपके असल हो जाता है दिन आपके पास एकीन एसल हो रहा है एसल नाबर 2.2 जिसमें हमें देखना है edition of vectors by head to tail rule vectors की edition को देखना है और हमारा यही सिलसला रहा है कि हम क्या करते है पेरे chapter की नाम को समझते है उसके बाद उस chapter को study करने चाहते है तो यहां पे हमें vectors की edition करनी है तो हमें पता आप चाहिए at least vectors नहीं क्या वैसे बहुत से बचों को पता होगा already because 9th में भी यही आपके पास churn topics देखे vectors क्या है, Scalars क्या है basics थी और question में भी आपके पास बहुत ज़्यादा related concepts ही है तो देख लेते हैं आपके पास vector क्या है और साथे साथ में vector और scalar की दर्गया differentiate भी करता चाहूंगा fine तो यहां पर में लिख देता हूं आपके पास physical quantities आपकी जितनी भी physical quantities होती है उनको normally, genuinely classify करते हैं दो types में एक आपके बात होती है scalar और दूसरा आपके पास होता है vector fine अब download को अगर मैं differentiate करो scalar क्या होता है vector क्या होता है तो आपके पास scalar में scalar एक एसी quantity होती है जिसको describe करने के लिए मुझे सिर्फ magnitude की ज़ब होती है so a quantity that can be described solely by its magnitude is called scalar scalar quantity requires magnitude only to be described completely so मुझे क्या चाहिए magnitude only चाहिए to describe this fine लेकर इसको describe करने के लिए मुझे सब कुछ चाहिए magnitude भी चाहिए इसकी direction भी चाहिए fine so vector quantities ऐसी quantities होती है जिनको describe करने के लिए मुझे मुझे तो चाहिए प्लस उसकी direction भी चाहिए कि भाई कौन सी direction है कहां पर जा रहा है vector तो a quantity that can be described by its magnitude and direction is called vector quantity so इसे describe करने के लिए हमें क्या चाहिए magnitude तो चाहिए fine प्लस क्या चाहिए इसकी direction भी चाहिए कि कौन सी direction में जा रहा है लेकिन बाब की जाए scalar में हमें सब magnitude की जरूरत है direction की कोई जरूरत नहीं है तो मैं दिखूँगा scalar doesn't require direction okay हो गई तो अनों के basic यही आपके पास differentiation बन जाती है अब ठाड़म करने जा रहे है क्या आपके आपके वेक्टर्स की examples क्या है scalar के example क्या है देखें आपके पास magnitude और direction दोनों होते है scalar में सिर्फ direction होता है direction की कोई requirement scalar की लिए नहीं है तो अगर मैं scalar quantity को direction दे दूँ तो वेक्टर बन जाएगी जैसे कि आपके पास distance quantity होती है distance क्या है उस travel किये पूरी length को अगर मैं measure करूं total path वो तो वो आपका होगा distance fine distance आपके पास क्या है quantity है एक ऐसी quantity जिसे आपको describe करने के लिए magnitude चाहिए कि कितना रास्ता cover करके बन्दा एक point से दूसरे point पे गया है तो हम क्या मांग रहे हैं quantity की magnitude चाहते है distance आपके पास किस की example आ जाती है scalar की okay distance करके examples लिखूँ का आपके बास आजाता है पहरे distance fine लेकिन यहां पर अगर में examples में लिखूँ तो आपके पास यहां पर distance है तो यहां पर क्या आएगा displacement because displacement आपको क्या बताता है shortest path between two points यह वो बताता है आपके पास एक body cradle कर रही है last day को तो वो कितना बात cover कर रही है plus कौन सी direction में जा रही है तो आपके पास displacement है किसी quantity होगी है जिसको describe करने के लिए मुझे magnitude plus direction तो यहां पर आपके पास आजाएगी example में vectors की displacement आगे बताएगे distance by unit time is called speed तो speed आपके पास क्या होती है magnitude के कितनी speed से कोई गाली मुग कर रही है कोई बंदा है train है तो speed आपके पास example है इसके energy करसी fine because इसको describe करने के लिए मुझे सिस magnitude चाहिए लेकिन displacement over time करो यही कि मैं कहता हूं कि एक body कितनी speed से in particular direction जा रही है यही कि एक body move कर रही है वो कितनी speed से जा रही है पहले जीज speed यहीं कि उसका magnitude कितना है कितना है magnitude से move कर रही है second कौन सी direction में जा रही है fine speed भी मिल किया speed यहीं कि magnitude of that vector plus direction हमिच चाहिए तो direction and magnitude again दोनों किसकी पुसुस याते है vectors की तो आपके पास यह क्या हो जाएगा velocity हो जाएगा displacement by unit time is called velocity similarly इसके आगेम करने speed by unit time time change in speed by unit time आपके पास आजाती है speed उसके रहा यहापे velocity by unit time करने आपके पास acceleration आजाती है okay again this is what electric quantity और उसके रहाब दूसरी example आपके पास साथ basic unit units होते हैं साथ basic basic quantities होती ही time length mass वगेरा तो 7 के 7 आपके पास क्या है scale हरे mass scale हरे time scale हरे length scale हरे उसके लबाद current temperature or luminous intensity or mass of the substance यह निके more अगेर चो भी है यह साथो की साथो quantities आपके पास क्या है base quantities है इन base quantities को अगर मैं देखूँ तो यहां पर देखने force, torque और उसके लाँ बहुत से examples vectors में भी आ जाती है fine, यहां पर पता चल गया scalar और vector quantities में क्या परक है और main चीज़ क्या होता है ऐसी quantity जिसको describe करने के लिए magnitude भी चाहिए और उसका direction भी चाहिए कि कौन से direction में move कर रहा है या उसकी direction क्या है okay तो अगर मैं vector को define कर दूँ vector तो उसके पास क्या होगा पहली चीज magnitude होगा और उसके पास end direction होगी fine अगर मैं कहता हूँ velocity कितनी है 50 meters per second एक object है कोई भी वह move कर रहा है 50 meters per second के साथ यहां तक मैंने यह क्या बताया magnitude भी बता दिया अब direction बता रहा हूँ towards towards north एक object है जोके move करके जा रहा है north की direction में 50 meters per second की speed के साथ तो मैं magnitude भी बता दिया और यह direction भी मैंने बता दिया कि north की direction में जा दिया अब मैंने यहां पे north को भी छेर दिया है तो north के लिए मैं बता दूँ कि यह बात सबको पता होने चाहिए यह आपका north होता है यह आपका south होता है यह आपका east होता है और यह आपका west होता है सही यह आप सबको पता होने चाहिए यहां पे Vegas यहां पे हमारे पास कुछ executes बन जाते है जोके इसी concept से related होते है कि आपके पास एक बोड़ी बूप करके जा रही है नौट की साइड में इसकी डायेक्शन में तो हमें पता होना चाहिए कि हमें इसे कोईशन से कैसे रिल करेंगे तो यहां पर देखा जाए पॉजिटिव य एकस आपके पास नौट की डायेक्शन है नेगिटिव एकस आपके पास साउथ की डायेक्शन है पॉजिटिव एकस डायेक्शन आपके पास है एस की और नेगिटिव एकस आपके पास डायेक्शन है वैस की यह याद होने चाहिए आपको तो यहां पर हमने basic concept of vectors देख लिया कि वो क्या होता है अब देखते हैं addition of two vectors normally हम देखें इसके लिए नमबर को भी करा जाता है तो अगर normally देखा जाए तो आपके बास जब भी मैं दो numbers को add करूँगा तो उनका result किया आएगा जैसे कि मैं 8 कर रहा हूं 2 plus 5 7 आएगा कुछ भी कर लो 2 plus 8 6 आएगा कुछ भी कर लो 10 plus 15 35 आएगा आप उस विजर्ड को change नहीं कर सकते हैं लेकिन vectors की दुन्या में अगर मैं 2 plus 5 कर रहा हूं तो हो सकता है 7 भी आए हो सकता है 5 भी आए हो सकता है कोई और बेटी भी है तो मतलत आपके पास लाजमी नहीं कि अगर मैं दो वेक्टर्स को एड़ कर रहा हूं तो जिस तरह से नोर्मली मैटमेडिक्समें कर रहा है 2 plus 5 हमेशा 7 के बराबर होगा तो ऐसा नहीं कि वेक्टर्स में भी 2 plus 5 हमेशा 7 के बराबर होगा वोथ सकता है वेक्टर्स में 2 plus 5 7 के बराबर भी हो वोथ सकता है 7 से कम भी हो तो अब हमемे रेंज केसे बता चड़ीगी रेंज से पूरात अगर मैं दो वेक्टर्स को aid कर रहाम तो दो वेक्टर्स को aid कर ने पर मेक्सिम Jewish खेया सकती हैEd और minimum value के आ सकती है और उसके लावाद जो values आएंगी वो maximum and minimum values के दर्यान होगी जिसे कि मैं यहां पर k देता हूं कि मेरे पास a vector है जो आपके पास क्या है 5 है अब इसकी कुछ direction होगी उसको मैं भी नहीं दिखा रहा हूं उसका magnitude message बता रहा हूं और b vector आपके पास है सबसके देते हैं 3 अब mathematically अगर मैं a plus b करूं तो कितना आना चाहिए मेरे पास 5 plus 3 equal to 8 आना चाहिए ओके अगर मैं mathematically करके देखों तो मेरे पास क्या आना चाहिए 8 आना चाहिए लेकिन यहां पर हमारे पास 8 आना चाहिए मतलब आपके पास जो maximum value होगी minimum value क्या होगी greater vector यह दिके बड़ी value से smaller values को minus कर लो यह दिके 5 minus 3 करता हूं तो मेरे पास क्या आता है 2 आता है तो मेरे पास 2 क्या है minimum value है और 8 मेरा क्या है maximum value है तो मेरे range जो होगी 2 से 8 के दर्म्यान कुछ fine यह दिके अगर मैं A और B को जब add करूंगा तो मेरे पास value 2 भी आ सकती है 8 भी आ सकती है अब यह depend करता है कुछ conditions के उपर जिसको आप कहते हैं vector law of addition जब हम दो vectors को add करते हैं head to tail rule यह rectangular components उसके रहाब क्या कहते हैं parallelogram method यह सारी है जो आपके पास base है जिनसे हम vector addition को ढूंते हैं उसमें हम क्या देख रहे होते हैं आपके पास magnitude क्या होता है direction क्या होता है और उसकी base पर बता देते हैं उससे ज्यादा जितने भी vectors हम add कर रहे हैं उनका sum कितना होगा fine तो यह depend करता है vector के magnitude plus direction दोनों पर है okay तो यहाँ पर इसकी direction इन दोनों की direction determine करेगी कि आपके पास answer 2 आता है 8 आता है 3,4,5,6,7 क्या आता है यह आपके पास answer points में भी आसकता है 2,5,6,3,8,6 कुछ भी आ सकता है answer 2 और 8 के दर्म्यान inclusive 2 and 8 मतब 2 भी आ सकता है 8 भी आ सकता है और उनके दर्म्यान की क्योई भी value आ सकती है और यह depend करता है आपके पास vectors की direction की आगी fine तो अब आगे देखते जाएंगे मैं जानता हूँ यहां तक आप confuse होगे क्या answer क्या आएगा कैसे आएगा लेगि जैसे जैसे मा आगे बढ़ेगे आपको यह और मजीद अच्छी तरह से clear होता जाएगा तो इससे लुकी science बढ़ते हैं आपके पास और उसकी science बढ़ते हैं आपके पास representation of vector अगर मैं करूँ यह नाम लिख लेते हैं जैसे के मैं करता हूँ suppose मैं पास vector A तो A एक vector ही है देख के पढ़ने वाले को reader को या examiner को चेट कर आओगा आपकी copy को उससे के से पता चले कि यह vector है तो इसकी representation के लिए हम दो इसके उपर arrow लगा देते हैं okay तो A उसके लब दूसरा तरीका theoretically रिप्रेसित करने का A लिखके उसके उपर बार लगा दो यह बार आपके मास मतलब उसके उपर एक line बताता है वो बता है एक vector है उसके लब आप जो third way यह vector को रिप्रेसित करने का वो है book में use वह ज्यादा होता है वो यह ही कि आप vector को थोड़ा bold कर दो I hope यह बढ़ आप समझते होंगे bold करना क्या होता है मतलब उसको थोड़ा मोटा कर दो उसको थोड़ा highlight कर दो तो book में आप थोड़ा रिप्रेसिंट कर रहे होते हो generally यह लिखने में यह वाली representation रही होते है vector को लिखे वेक्टर का लिखे उसके उपर array लगा दो यह रिप्थे रही होते है एक वेक्टर रहे graphically बात करें तो graphically हो vector को रिपेसिंट करते है एक line के दुग each line लगा दी और उसके आगर आपने arrow लगा दिआ अब, line का मसत क्या है यह क्या होगा, एक line होगा, एक length है, तो the length of this line will give you the magnitude, okay, तो आपको magnitude देता है, graphically देखें तो आपको magnitude बिलता है, इस line से, यादिके length of given vector, ग्राफिकली आपको यह vector और skater में length को देखो, तो यह length आपको क्या देखें, यह magnitude दे रही है, और यह arrow है, यह arrow represent करता है direction of given vector, तो यह arrow आपको direction बता रहा है, और length of this vector represents the magnitude, fine, और इससे mcqs generate हो सकता है, 9 में तो मैंने बुट से mcqs देखें दे, अब यह ग्यान से हैं, के मैंने पासक्रा सारे के सारे नहीं देखें, और मुझे सब्रेड़ इस सवा याद दी नहीं है, तो यह representation होगी, आपका slo क्या क्या सब्सक्राइब आपस इससे range कर लेते हैं, के रहा है, slo number 2.2.1, explain this sum of vectors using head to tail rule, यह आगें बहुत से बच्चों को आता होगा, अगें repeat कर लेते हैं, थुरा बिल्कुल बच्चों मारे तरीके में, कि आपके पास head to tail rule है, क्या इससे explain करते हैं, तो देखें हमार पास यह graphically representation है और यह head to tail rule जो आपके पास graphically दो या दो से ज़्यादा vectors को add, टेटी यह use किया जाता है, जैसे कि मैं अगर के दूँ, आपके पास एक vector है, एक vector आपके पास है, A, सही है, जिसकी direction कुछ ही यह है, और दूसरा vector आपके पास है, इस direction में, उसे मैं किया देता हूँ, यह बी vector ह Fine, अब अगर मैं A plus B करना चाहता हूँ, तो देखो, मेरे पास A plus B करने पे इन दोनों के vector की एक range आएगी, यह दिके add होने के बाद, इनका sum जो final answer होगा, result in, उसकी एक range आएगी, वो range क्या है कि हमें कैसे पता चलेगा, तो अगर मैं कहता हूँ, कि आपके पास A की value है 5, और B की value मैं लेता हूँ 6, Fine, और इनकी direction आपके पास representation की गई, इस arrow के तुरू, अब मैं इन दोनों vectors को add करना चाहता हूँ, तो मैं normally add करूँँगा किस तरह से, पहले मैं अगर A plus B करना चाहता हूँ, Fine, अभी मैं अगर A plus B करता हूँ, तो पहले मैं लिखूँगा A, यादि के A को draw करूँगा graphically, कर लिया, पर इक है 5, is key name thing, सही है, अब मैं skill अपने साब से skill लेकी चुद रहा हूँ, सब को skills करता हूँ, मेरे पास 1 cm, 1 cm अगर आपको represent कर रहा हूँ, वह सारे की सारी आगे की बात है, skill कैसे set करते हैं, उसके जरी हम कैसे करते हैं, यह चीज़े मैं जानता हूँ, अभी आप लोगों के जहन में आ रहे हैंगी, बिकस यह अदूरी knowledge आपके जहन में अगर ले, तो यह confused कर रहे हैंगी, यह A का head है, A के head पे B की tail रखी आपको, fine, इस तरह से कुछ, यह आपने B को draw कर दिया, क्या कि आपने, फर्स्ट वेक्टर यह दिके जो आपका फर्स्ट वेक्टर A था, A के head पे, यह निए फर्स्ट वेक्टर के head पे, आपने क्या किया, second vector यह दिके B का tail joint कर दिया, fine, and B के बाद आपके बास फोई और वेक्टर नहीं, तो आपको क्या find दरना है, resultant, यह दिके sum of these two vectors, okay, तो resultant हमें कैसे मिलता है, resultant को हमें find करने के लिए, last vector, यह दिके यहाँ पे इस case में आपके पास last vector क्या है, B है, तो B के head पे resultant का head बनेगा, okay, और first vector, यह दिके A आपका इस case में, first vector के tail पे resultant था tail बनेगा, तो first vector के tail पे resultant का tail, और last vector के tail पे, or sorry, last vector के head में resultant का head बनेगा, और जब इन दोनो points को मैं aid करूँगा, यह के मिलाँगा, तो मेरे पास एक line आएगी, again यह एक vector बन बन बाए, इस vector की length आपको क्या देगी, resultant का magnitude, और यह आपके पास direction दे रहिए, एक resultant था direction क्या है, कुछ direction नहीं, fine, और resultant का क्या कह देते हैं, आप कह देते हैं, this is your head to tail group, जिसको मैंने जबानी करके समझा दिया, एक और example लेते हैं, जिसमें हम क्या करे होंगे, a plus b plus c करते हैं, तीन vectors को add करने, उसके पाद इसकी definition को लिखते हैं, सही है, तो अगर लेता हूं, मैंने पास एक और vector third, that is c, उसकी direction कुछ ऐसी है, fine, और इसको मैं करना लेता हूं, लिखता हूं a plus b plus c करना चाहता हूं, तो अमेरे बास क्या आएगा, तो पहले मैं अगर इसकी तरह a को बनाओंगा, a बना दिया, और a के head पे second vector, तो यहां पर second vector क्या है, b, a के head पे b का tail join करूंगा, तो b का tail यहां पे join किया और b की डाय ची कुछ इस तरह से, a, this is your b, fine, अब b के बाद, b के head पे c का tail join करूंगा, यहां second vector के head पे third vector का tail join करूंगा, तो b के head पे c का tail join करूंगा, कर दिया join और c की direction क्या है, upward direction यह, and this is your c, अब resultant के आपने कैसे find किया था, resultant के आपने find किया था कुछ इस तरीके से, के last vector, यहीं के last vector आपके है c, c, c के head पे resultant का head, और first vector, यहीं के a, a के tail पे resultant का tail, तो a के tail पे resultant का tail, और last vector यहीं के c के head पे resultant का head, और इन दौनों points को अगर में join करता हूं, तो मुझे एक line मिल रही है, एक new vector मिल रही है, वो क्या होगा आपका resultant इस case में, find, अब यह length आपको यह पुरा vector मिलना है, जिसमें इसके specific length है, जो के resultant का magnitude पता है कि measure करने पे, और इसके particular direction है, जो कि यह a बता रहा है आपको, fine, अब एक और मैं point सुलो, यहाँ पे मैं a plus b करूँ, या b plus a करूँ, कोई फर्ग नहीं पढ़ता हूं, okay, और यहाँ पे अगर मैं a plus b plus c करूँ, या नहीं कभूँ के रहा हूं, मैं a plus c plus b कर रहा हूं, या उसके लावा मैं b plus c plus a करता हूं, मतलब कोई भी order रखनों, मेरे पास resultant जो आएगा, उसका magnitude और direction क्या रहेंगे, सेम रहेंगे हर case में, बल कोई भी order रखनों, यह नहीं के आपके पास addition of vectors, vectors के order पर depend नहीं करती है, okay, अब यहाँ पे इसकी definition देख लेते हैं, नहीं, head to tail rule, states that when head of first vector जब head of first vector is joined is joined with the tail of second vector यह हम कर रहें नहीं, first vector के head को second vector की tail से join कर रहे हैं, जब आपके पास when head of first vector जब पहले vector का head join कर दें second vector के tail के साथ, fine and इसी तरीके से हम दूसरे vectors को भी क्या करेंगे, join करेंगे, okay and similarly and similarly and which other which other vectors if exist यहां तक हो गया, अब resultant यह यह final answer final sum जो आपके पास आ रहा है, side vectors को join करने का, उसको कैसे find करेंगे resultant is given by यह given by simple azone joining tail of resultant with the tail of first vector tail of resultant first vector and head of resultant with the head of last vector okay let's go a little move this is your head to tail move this was your head to tail rule this was your head to tail rule fine अब आप resultant को किस तरह से find करते हैं resultant को find करने के लिए resultant की tail को first vector की tail के साथ resultant के head को last vector के head के साथ join करते हैं और पूरा यह vector बनाते हो आपको क्या बनता है resultant this was your head to tail rule fine अब आपके बास हम move करते हैं अब आपके बनाते हैं resultant की जाने जो किता है define करो resultant क्या होता है negative vector क्या होता है unit vector क्या होता है inner vector क्या होता है position vector क्या होता है okay तो यहां पर आगे उसकी दर जाने के लिए एक और main point आ रहा है मेरे पास जो के iris मेर को पेरे ही बता देना चाहिए था लेकिन यहां पर बता देते हैं चल जाता है के आपके पास हमने कहा था के एक vector को define करने के लिए हमार पास क्या चाहिए magnitude and direction fine अब देखो vector को किस तरह से represent करते हैं वो हमने देख लिया magnitude को represent किस तरह से करते हैं वो हमने diagramatically ग्राफिकली देख लिए lines और magnitude को represent करते हैं लेकिन theory के लिए magnitude को represent करने के लिए vector को डिख लेते हैं और उसके बनाबर में कुछ इस तरह से lines लगा देते हैं modulus और इसको represent करने का एक और तरीका simple यह है कि मैं vector लिखना हूँ यानि कि A लिखना हूँ उसके ओपर कुछ भी ना लगाऊ मतलब अरो लगाऊँगा तो वेक्टर हो जाएगा तो आपके पास vector को define करने के लिए क्या चाहिए एक scalar चाहिए और उस scalar की direction चाहिए fine अब उसके representation के लिए उपर से कोई arrow या कोई bar लगरा ना लगाऊ fine अब आप मूव कर रहे हैं इनकी types की side में तो define कर रहे है resultant vectors को resultant को अभी हमने discussing किया था head to 10 rule में क्या किया था हमने जब 2 या 2 से ज्यादा vectors को join कर रहे थे तब आपके पास एक new vector मिड़ा था उनका sum जो के क्या था resultant था अब अगर मैं कहता है उनको में पास एक body यह suppose करते हैं इक divide इसमें मैं force लगा रहा हूँ इस direction में भी okay इस direction में भी force लगा रहा हूँ fine और star star में इस direction में भी force लगा रहा हूँ और यहां से मैं किसी चीज से बांग के इसको आगे भी खीच के जा रहा हूँ अब इस box के ऊपर कितने एक दो तीन चार चार forces लग रही है अब इन चारो forces के लगने के बाद यह box कौन सी direction में move करेगा इधर जाएगा उपर जाएगा नीचे जाएगा को कौन सी direction में जाएगा यह हमें find करना है तब box कौन सी direction में मिले जाएगा यह हमें कैसे पता चलेगा हमें यह कुछ इस तरह से पता चलेगा कि अगर मैं इन चारों वेक्टरस इनके इन चारो forces को sum करने sum करने के पाद इतका जो resultat आएगा उस resultant की चो direction होगी वो आपने बताएगी कि आप box कौन सी direction में मुख करेगा और उस resultant का magnitude बताएगा कि box उस particular direction में कितनी force के साथ मुख करने वाले है सही या कितनी acceleration के साथ मुख करने वाले है because force की वजा से किसी body में आपके पास exploration products होती है तो मतलब आपके पास क्या हुआ resultant क्या है resultant आपके पास net effect है दो यह बहुत से जादा vectors का जैसे कि मैं simply अभी करूँ a plus b और इनका आपके में resultant बनाओ head to tail के थुरू कुछ इस तरह से resultant आपके पास बनेगा तो मतलब आपके पास a vector of b vector अगर दोनों मिलके किसी body के ऊपर आप बारक करते हैं यादि कि a और b दोनों आपके पास suppose करते हैं a भी फोर्स है db फोर्स है a force और b force दोनों एक object के ऊपर exert की जा रही है तो finally वो box कुछी direction में move करेगा और कितनी acceleration के साथ उस direction में move करने बाले वो आपके कैसे बता रहेगा resultant के साथ इति कि a और b किसी object के ऊपर exert की जा रहे है तो आपके पास resultant बताएगा कि वो box इस direction में move करेगा जैसे कि अभी देख लेते हैं यह आपका box है a की direction यह है और b की direction यह है तो आपका resultant बता रहा है कि आपका box इस direction में move करने पाने सही तो resultant basically बता रहा है यह देख लो resultant आपको बता रहा है 2 या 2 से ज्यादा vectors का net effect कि अगर मैं एक object के ऊपर 2 या 2 से ज्यादा vectors को लगा रहा हूं तो अगर 2 से ज्यादा vectors किसी भी object के ऊपर 8 कर गए है या 2 है तो से ज्यादा vectors किसी object के ऊपर 8 करते हैं तो उनका net effect क्या होता है उस net effect को हम कहते है resultant okay resultant is the net effect of two or more vectors okay तो इसको अगर लिखना हूं resultant is the net effect rate of two or more vectors और इसका basic idea मैं देने की कोशिश दी अब आपका जो slo आप उसमें के रहे define तो define करने का अगर आपको वह समझ में नहीं आया यह definition अगर के लिए रहे हैं तो भी आपका यह slo उसका पार्ट है resultant वाला वह हो जाता के लिए सेकिर आप मूब करते है negative vector की side अब negative vector आपके पास क्या होता है तो simply अगर मैं vector कहे लेता हूँ एक a vector है okay और suppose मैं कहता हूँ a vector आपके पास इसकी length जो होग है 5 है या इसका magnitude की है 5 है और दूसरा vector b है okay और b की length या magnitude कवर हो किया है 5 है तो जब दो vectors उन दोनों का magnitude same हो लेकिन direction क्या हो? empty parallel हो या इनके opposite direction हो और जब मैं देखूंगा तो आपके पास वो दोनों एक दूसरे के negative होंगे जिस तरह से देखूंगा यहाँ पे a vector है उसकी direction क्या है इसकी side में यह जिए positive x-axis की direction में east की direction में a की direction और b vector को मैं देता हूं b की magnitude के वो भी 5 है लेकिन उसकी direction क्या है waste की direction में और हमें पता रहे east और waste आप उसमें क्या होते है anti parallel direction में होते है या simply कहा जाए a और b vector सब क्या है anti parallel direction में anti parallel से मुराद कि आपके पास एक vector इस direction में जा रहा है दूसरा vector उसके opposite direction में जा रहा है और अगर दोनों vectors का magnitude से हैं है लेकिन direction opposite है तो उसले क्या कहेंगे negative vector तो यह आपके पास first vector था अब second हम define करने जा रहे negative vector को so negative vector is same magnitude but opposite direction okay negative vector के पास same magnitude होता है लेकिन direction क्या होती है opposite होती है opposite किसके opposite direction to some other vector okay but opposite direction true या of भी रिख सकते हो some other vector जैसे कि मैं यहां पर लिखना हूँ यहां कि मैं रिखना a और b और यह दूना आपके पास क्या है vectors हैं तो represent vectors की तरह ही पड़ते हैं मैं कहें सकता हूँ a आपके पास बराबर a मैं यह कहूँ तो a आपके पास बराबर a minus b की okay अगर मैं b को b की साथ minus लगा रहा हूँ यहां कि उसकी direction को मैं opposite कर रहा हूँ okay मतलब आपके पास minus represent करता है opposite direction को fine so यह point हमेशा जैन रिखना चाहिए minus represent कर रहा है यहां पर विक्रस पर है अगर देखिंगे हम minus आपके पास represent करता है opposite direction को तो यहां पर देखिए के a आपके पास बराबर a opposite of b यह निका अगर मैं b की direction को reverse कर दूँ तो मतलब a और b बराबर हो जाएंगे यह क्या हो जाएगा minus का b हो जाएगा पर इसकी direction क्या होगी होगी है इसकी direction को मैंने opposite और अगर इसी तरह से मैं चाहूँ तो मैं यह भी बराबर है b मेरे पास minus a की बराबर है तो मैं जिस तरह से मैं a is equal to minus b लिख सकता हूँ उसी तरह से b is equal to minus a b लिख सकता हूँ वह कुछ इस तरह से कि मेरे पास a इस तरह से b यह आसर नहीं अगर मैं इस point को describe कर दूँ तो मैं क्या कह रहा हूँ है यह वेक्टिट का negative data यह यह को minus a की direction को reverse कर दूँ तो वह b के बराबर हो जाएगा अगर मैं a की direction को reverse कर दा हूँ तो वह b के बराबर हो जाएगा a is equal to b हो जाएगा ओके तो I hope यहां पे आपको negative vectors का कॉंसे भी किलिए रहो गया है थर्ड आपके पास आ रहा है unit vectors को तो unit vector आपके अच्छा दिस्क्रिशन का डूपगे जिसको मैं रहास में करने बागा हूँ आपके बूप करते है null vectors की side तो null vector एक ऐसा vector जिसका magnitude 0 हो okay मतलब एक ऐसा vector जिसके बास magnitude हो ही ना जब magnitude नहीं इंता हो क्या आपके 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 DRX के पास कुछ आपके लिए तो ZERO MGMत अगर magnitude 0 हो ही तो इसकी direction क्या होगी direction कहए कम पता नहीं ठ DBZ नहीं कहेंगे कि उसके बास direction नहीं है बहुत मैंने पता है vector उसके पास को इनकी direction होगी नगस करें बास नहीं लोट क्या ही यह हम पता नहीं सकते हैं, इसका magnitude ही 0 है, तो इस case में किरते हैं, 0 vector है किसा vector है, जिसका magnitude क्या होता है, 0 होता है, और इसकी direction क्या होती है, arbitrary direction होती है, जैसे कि इस case में, अगर मैं a plus b करता हूं, a plus b करूंगा, तो मेरे पास दोनों के opposite हैं, जब opposite direction में 2 vectors होते हैं, और उन दोनों को अगर मैं aide करता हूं, और दोनों का magnitude से नहीं, या simply कहा जाए, अगर दो vectors negative of each other हैं, और उन दोनों को मैं aide करता हूं, तो दो negative vectors को aide करने पे आपका resultant आएगा, वो आएगा 0 हो, ओके, तो दो vectors को aide करने पे आपके पास resultant आया है, और resultant भी आपके पास एक vector quantity होती है, तो उस vector quantity के पास direction ना हो, ऐसा हम नहीं कह सकते, मतलब हम कहेंगे इसका magnitude तो 0 है, लेकिन इसके पास कुछ direction है, वो क्या है हम नहीं पता सकते, इसलिए हम कहते हैं, इसपी direction क्या है, arbit ready, तो 0 vector को अगर मैं define करूँ, 0 vector या null vector भी कहते हैं इसे, 0 या मैंनिटड़ एक इस सब्सक्राइब एक उसक्छ एक एकर भी कहते हैं, this is your zero vector की definition उसके लाब आपके पास अज़ेता है position vector और उसके बाद equal vector रहता है उसके बाद हम देखें किंदर और unit vectors को तो position vector आपके पास क्या होता है उसको define करने के लिए अगर मैं simple पूछू vector का नाम देखो रहने क्या रखाव है position vector position vector मतलब यह आपको क्या देगा नाम में चुपावा है position तो अगर मैं देखो position vector तो यह क्या दे रहा है आपको position दे रहा है किसकी देगा अब यह देख लो अगर मैं केता हूँ मैं पास एक xy plane है यह xy minus x and minus x y मैंने tradition plane बना दिया और इसमें मैं केता हूँ यह मेरा origin होगा जाही बात है और यह मेरा point इस point को मैं केता हूँ पी अब मैं चाहता हूँ यह जानना के position of पी point पी point की position क्या होगी with respect to origin origin के दिहां से origin के reference से पी point की position क्या ही तो यह कैस से find करूँगा मैं यह find करूँगा with the help of position vector तो एक ऐसा vector जो के आपको define करके बताता है किसी भी given point की direction with respect to a given point यह निके यहाँ पे with respect to origin with respect to origin तो हम क्या बहेंगे यह के पास position vector है with respect to a given point बोर respect toा हम कोई भी point ले सकते हैं यह एधिके हम normally generally जो हम ले रहे होता है रहा हम आपका origin point तो हम इसको define कुछ इसता से करते हैं के एक ऐसा vector जो पास किसी भी given point की या किसी भी given point की तहां टेके सकते हैं position एधा location specify करता हो with respect to origin उसे हम कहते हैं position vector तो इसको मैं रिफाइन कर देता हूँ कि a vector that specifies the position of any point of any given point with respect to or with reference to another point okay and another point what you have to do really or general what you have to do or origin this is not or origin point P direction or location or position बताम हो क्या होगी यह अगोगी और यह आपका r vector ही okay position vector को normally small r से represent कर रहा हूँ generally कोई hard and fast नहीं रहीं रहीं से हम normally represent कर रहा हूँ तो देखो O यह के origin के respect से origin के reference से point P की location को specify कर रहा है यह point P की position को specify कर रहा ही कौन कर रहा ही है यह r vector कर रहा है और यह r vector अपका क्या है position vector है यह vector बताएगा कि आपके पास origin से point P कितना दूरे और कौनसी direction में है okay so this was all about your position vector और यहां पर आपके पास अधी दो all types रहती है that is equal vectors and unit vector मैं अभी try रहा हूं कि मैं अभी इस video lecture में equal vectors को cover tip देता हूं बहुत सचा है मैं unit vectors को इसी में cover करूं या next में cover करूं तो equal vectors आपके पास क्या होता है जिस तरह से हमें परा negative vectors को उसी तरह से आपके पास क्या कहेंगे equal vectors जिस तरह से आपके पास एक vector है A और इसका magnitude suppose कर लेता है अगें 5 और दूसरा vector है B और उसका magnitude भी suppose कर लेता है 5 है दौनों आपस में क्या है parallel है यानिके दौनों की direction क्या है सेम है आपके direction भी सेम हो और magnitude भी सेम हो तो आपके पास क्या होंगे Equal vectors only Fine So इसको भी define कर लेते हैं Equal vectors have same direction and same magnitude fine fine this is your definition of Equal vectors अब एक और main point सब्लो Equal vectors और Negative vectors के भी आज से के Equal vectors और Negative vectors में अगर आप देख रहे हैं यहां पे जिस तरह से में निका A vector है और B vector है अगर A आपका force vector है तो B भी आपका force vector होना चाहिए मतलब दोनों force होना चाहिए दोनों velocity होने चाहिए दोनों expression होना चाहिए दोनों की quantity same होनी चाहिए Okay अभी quantity same नहीं है तो हम नहीं नहीं कह सकते equal हैं या opposite हैं या negative हैं इस तरह सरे कुछ भी नहीं कह सकते पेकास उनकी quantity same होनी तो यहां पे negative और equal vectors में यह point भी याद रफने चाहिए कि हमारे पास equal vectors को अगर मैं आगि refine करूँ कि same direction हो same magnitude हो या साथी को नहीं होना या acceleration होना चाहिए या velocity होना चाहिए या कैसा की में quantity wow और הגण होननाaurais iyan that Media that the magnitude is same में act os के लिए जिसमें हम सब कुछ सब कुछ कर चुके हैं only unit factors आपका रहता है unit factors को करेंगे next video में discuss thank you so much